अगर पत्तेदार सबजीों की बात आए न तो पालक का पौधा सबसे आगे होता है और इसकी सबजी का स्वाधा को कैसा भी लगे लेकिन हमारे सरीर के लिए ये काफी हेल्फुल होती है पालक को स्पिनच के नाम से जानते हैं लेकिन थोड़ा रुको जो पौधा वही देख होना इसे क्लाइंबिंग इस पिनच के नाम से जानते हैं या फिर मालाबार इस पिनच के नाम से जानते हैं सो हलो दोस्तों मेडा में सौरव और इस वीडियो में आपका स्वागत है इसे आम भासा में पोई या फिर पोई साग के नाम से जानते हैं इस पौधे में लत्ती पौधे के पत्तों की सब्जिया बनाई जाती है और इसके अलावे इनके पत्तों का दवायों के रूप में भी इस्तमाल किया जाता है और अगर और अच्छे से कहें तो यह लट्टी वाले साग है इसे मैंने बीच से उगाया है और इसे उगाये आज करीवन 6 महीने हो चुके हैं इसके पौधे भारत में और दूसरे गरम और नमी वाले स्थानों पे पाए जाते हैं हाला कि पौधा सदा बहार है लेकिन फिर भी अच्छी मात्रा में गरमी और नमी मिलने के कारण गरमीों में पौधा काफी अच्छे से क्रोध करता है इसके पौधे बीच से और कटि होता है इसके स्टेम हरे होते हैं और दूसरे वराइटी में पौधे के जो स्टेम होते हैं यह थोड़े लाल कलर के होते हैं दोनों में बस रंग का फरक है बाके सबी चीजे आपको कॉमन मिलेगी तो दोस्तों फिलाल मैं आप इने बीच से ग्रो करने वाला हूं तो इने पर जो पौई के प्लांट होंगे उसमें से भी बीच निकाल कर उसे ग्रो कर सकते हैं इसके बीच साल भर लगाया जाते हैं लेकिन अगर आप पौधे लगाने में नए हैं आपसे बीच अच्छे से नहीं उगते हैं तो आप केवल गर्मियों के समय हैं इसकी सीडलिंग करे वरना आप साल भर कभी भी इसके बीच लगा सकते हैं इसके बीच आप दो तरीखे से लगा सकते हैं पहला आप इसकी सीडलिंग कर सकते हैं इसकी नरसरी तयार कर सकते हैं और फिर जब पौधे तयार हो जाएं तब इसे अलग-अलग गमलों में लगा सकते हैं और दूसरा जहाँ पर इसे आपको हमेशा ग्रो करना है, हमेशा के लिए लगाना है, वही पर आप इसके डारेक्ट बीज बो सकते हैं, तो दोनों में से आप वो जो तरीका पसंद आए, आप वैसे कर सकते हैं, फिलाल मैं इसकी अवी सीडलिंग करने वाला हूँ और इसकी नर्शरी तया सकते हैं, ध्या नखें कि बीज जर्मिनेट होने के लिए गमले या ट्रे की गहराई कम से कम दो इंच होनी चाहिए, शीडलिंग ट्रे में हमने केवल कोको पीट डाला है, इसके अलावा इसमें आपको किसी भी तरह के खाद डालने की जरूरत नहीं है, बीज के उपर मोटी सी एक परत होती है, जिसके कारण बीज जर्मिनेट होने में थोड़ा टाइम ले सकते हैं, तो अगर आप चाहते हो कि बीज जल्दे जर्मिनेट हो, तो सैंड पेपर की मदद से या फिर बीज को फर्स में रगड कर, इसके उपर के परत को आप थोड़ा पतला कर सकते हो, व अगर आप इसे गमले में या फिर ट्रे में लगाते हो, तो ध्यान रखना है कि हर एक सीट के बाद थोड़ी थोड़ी जगह आपको छोड़ना है, ताकि हर एक बीज को बढ़ने के लिए जगह मिल सके, तो बीज बोने के बाद आपने जिस मिट्टी का इस्तमाल किया है, उ हली बार में आप अच्छे से पानी दें, और वीज जर्मिनेट होने तक आपके मिट्टी में हमेशा नमी बनी होनी चाहिए, और गमले को ऐसी जगह पर रखें, जहां इसे सूरज की रौसनी मिल सके, लेकिन इसके उपर डारेक्ट धूप ना पड़े, तो कुछी दिनों मे सीट आपकी जर्मिनेट नहीं हो जाते हैं, आपको अपने मिट्टी में नमी बना कर रखना है, तेज धूप से, चिडियों से, या फिर गिलहरियों से इसे बचा कर रखना है, तो वस काफी आसानी से आप भी अपने सीट को जर्मिनेट कर पाओगे बीज लगाये आज पूरे 27 दिन हो चुके हैं, और एक को छोड़कर बाकि सारे सीट्स हमारे जर्मिनेट हो गए हैं, इस टाइम पे आपको अपने पौधो को धूप में रखना हैं, और मिट्टी में आपको नमी बना कर रखनी हैं, आम तोर पे बीज उगने के बाद, हम इ इतजार करते हैं कि पौधे में 3-4 पत्ते आ जाएं, तब हम उन्हें ट्रंस्प्लांट करेंगे, लेकिन इस पौधे में, जब पौधे में 2 पत्ते आ जाएं, तब हम इन्हें ट्रंस्प्लांट कर दें, ट्रंस्प्लांट करने से पहले, आप अपने गमले में या अपी ट् पौधे के साथ ये काफी अच्छे से बाहर आ चुका है इसके पौधे सदा बाहर होते हैं साल भर इसके पौधे बढ़ते हैं और ग्रोज करते हैं तो ऐसे में जब भी आप इने किसी गमले में लगाएं ध्यार नखे कि इनके लिए कम से कम आठ इंच का गमला जरूर रखें गमले में अच्छे से छेद बना होना चाहिए नहीं तो इस पौधे के साथ खास करके पानी का काफी अधिक प्रॉब्लम होता है अगर पौधे में काफी अधिक पानी लग जाता है तो पौधा नीची से सड़ने भी लगता है तो गमले में अच्छे से छेद होना चाहिए ताकि पानी इसमें से अच्छे से ट्रेन हो सके। मिट्टी में आपको सधारन मिट्टी लेनी है, जिसमें आपको थोड़ी सी गोबर की खाद या फिर वर्मी कमपोस्ट मिक्स कर लेनी है। इस पौध ही को खाद की ज़्यादा जुरत नहीं पड़ती है, लेकिन फिर भी अच्छी ग्रोध के लिए बड़ी पत्तों के लिए इसमें खाद आपको टालना होगा। गमलों को तयार करते समय आप इसमें 70-80% सधारन मिट्टी और 20-30% इसमें गोबर की खाद या फिर वर्मी कमपोस्ट डाल सकते हैं। खाद की मातर आप अपने अनुसार बढ़ा या फिर घटा सकते हैं। पौधों को लगाने के लिए गमले के बीच में आप थोड़ा सा गड़ा बनाएं और इसे मिगटे में लगा दें। कोशिस करें कि पौधे को गमले के बीचों बीच लगाएं। के नई ग्रोथ आजाएगी। उसके बाद ही आप अपने पौधे को धूप में रखें। तब तक के लिए मिट्टे में आप नमी बनाकर रखें। और अपने पौधे को छाओं में रखें। तो दोस्त आज पौधे को लगाएं लगवक पांच महीने हो गया हैं। और हमारे पौधे काफी अच्छे से ग्रोथ कर रहे हैं और एक बड़े पौधे का अकार ले चुके हैं। पौधे में आप वाइन बनने लगे हैं। अब जरूरी है कि हम अपने पौधे को किसी रसी की मदद से या फिर किसी लकड़ी की मदद से इसे सहारा दें। ताकि हमारा पौधा अच्छे से क्लाइम्ट कर सके और अपने ब्रांचेस को बढ़ा सके पौधे को आप धूप में और पार्सल सेड में दोनों जोगों पे काफी असानी से उगा सकते हैं पार्सल सेड में उगाने से पौधे के पत्ते थोड़े बड़े होंगे लेकिन ग्रो गर्मियों में पौधा काफी अच्छे से ग्रोथ करेगा लेकिन अगर आपके यहाँ काफी थेज ठंडी पड़ती है उहाँ सा रहता है तो पौधे थोड़े सूख सकते हैं तो ऐसे में आप अपने पौधे को indoor रख सकते हैं या फिर सेड के नीचे रख सकते हैं लेकिन कोशि में जल्दी फूलाएंगे और जल्दी बीज बनने लगेंगे ऐसे में आपके प्लान्ट की ग्रोध थोड़ी रुख सकती है और इसके पत्ते भी थोड़े कड़वे हो सकते हैं तो ऐसे में आपको क्या करना है कि इसके मिट्टी में हलकी से नमी बना कर रखें गर्मियों में आप रोजाना पानी दे सकते हैं और अपने पगीचे में इसे दूसरे पौधों के साथ रखें ताकि इसके अगल बगल थोड़ा मोईश्यर बना रहें पौधे में आप 30-45 दिन के अंतराल पे एक बार गोबर की खाद या फिर वर्मी कमपोस्ट दे सकते हैं बिना खाद के पौधा काफी अच्छे से ग्रोथ करता है खाद की मातरा आप अपने गमले के अनुसार रख सकते हैं पौई के पौधों में कीडों का भी खत्रा थोड़ा अधिक होता है इसके पत्ते और इसके स्टेम में काफी अधिक रस होता है जिसके कारण कीड़े काफी ज़्यादा attract होते हैं तो इससे बचने के लिए आप नीम तेल का इस्तिमाल करें नीम तेल के दो से तीन बार के इस्तिमाल से ही आपके सारे कीड लगवक खतम हो जाएंगे नीम तेल अपने लोकल बजार से खरीच सकते हैं या फिर जल्दी उसमें से भी जड़े निकल आएंगी पौधे को आप कई तरह से इस्तिमाल कर सकते हैं आप चाहे तो आप इसकी सबजी बना सकते हैं पकोड़े बना सकते हैं या फिर इसके सलाद भी तयार कर सकते हैं या फिर हो सकता है कि आप इसे खाने के लिए इस्तमाल ना करें लेकिन फिर वी पौधा इतना हरा भरा है इसके पत्ते इतने सेकुलेंट है कि पौधे को आप टेकुरेटीब प्लांट के रूप में लगा सकते हैं अपने गार्डेन में दूसरे क्लाइमबर्स के साथ दूसरे क्रीपर्स के साथ आप इस कटिंग से ग्रू कर सकते हैं फिलाल इस वीडियो में हमने जाना कि कैसे हम बीच से उगा सकते हैं अगली वीडियो में हम इसे कटिंग से उगाएंगे और आपके साथ सेयर करेंगे तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही मुझे उमीद है कि वीडियो आपके लिए हेलफुल रह प्रच्छर